भगवान कैसे गायों ने मारा सरण सुलफ सेट लेश्यूं मने तमें गोवाल समझो सो गोपिवो कैसे ना ना अमें तमने ओलक्षिये शिये तमें स्री निकेतनम सो तमारा सरण लक्षमी जना रहवाना स्थान रूप से इटले क्या आप लक्षमी पती सो तमारा चरण तो लक्षमी जीनी गोद माराखीने नित्य सेवे से स्री कृष्ण कैसे हुँ मारा चरण तमारा रदयमा पद्रावा तयार सु पड़ मने डर लागे से तमारा रदयमा अभिमान से अभिमान रूपी जेर से त्या मारा सरण केम पद्रावा ते अभिमान रूपी जेर मने वलगी जाये तो इटले मारा चरण पद्राव तो नथी गोपिवो बोले तमे अमने बताओ आप तो फ्रणा 500 तमे तो जेरी काली नागनी फ्रणाओ पर नाचनार सो काली नागना फणाव पर आरूड थया त्यारे तेनु जेर तमने वलग्यू नहीं तो अमारा रदय मारेलू अभिमान रूपी जेर तमने शुँ वलगवानो दू हवे बहाना बताव सो भले मानों कि अमारा रदय मा जेर से पन जेर ने पन अम्रुद करवानी शक्ती तमारा चरण मा से तमारा चरण अमारा रदय मा अभिमान रूपी जेर ने पन अम्रुद बनावशे तमारा चरण अमारा रदय मा स्थापो एटले अमारू अभिमान अम्रुद बनी जशे तमारा चरण अभिमानने तो शू, पन्नमन करनार ना सर्व पापोने पन्नाश करनारा से, गोपी वो विन्वे से हे नात, तमारा अध्राम्रुतनु पान्वडे अमने जिवाडू, स्री कृष्ण कहे से, तमे तो जिवी रियासो अने जिवाडो से विमागनी करो सो, तमे अमने जिवाडो वगेरे जूठा वसनों बोली रियासो, तमारा प्रेम मामने कई कपज्ये उलागे से, अमे तो सामेडू से के दश्रत जी राम जीना वियोग मा प्राण नो त्याग कर राम नो वियोग ठता तरत अस दश्रत जी ने प्राण त्याग किरया, राम न आवियोग मा त्याना प्राण गया, दश्रत जी राम न आवियोग मा जिवया न थी, आनुनाम साचो प्रेम क्या वाई? मारा वियोग मा तमें जिवो सो मारी वातो करो सो तमारो प्रेम बराबर नथी इटले मने लागे से कि तमारो प्रेम साचो नथी तमारो प्रेम साचो होए तमारा वियोग मा तमारा प्राण केम गया नथी आसामली गोपी ओ आंतर ना दे आंतर स्वरे गावालागी से एक गोपी बोली नाथ आप एवु बोलो सो मारा प्राण तो क्यार ना जवाना हता पन तमारी कथामरूत अम्मे पान करिये शी इटले ते लो भी अमेरा प्राण जता न थी अमारा प्राण तो जवाना हता पन तमारा नामा मुरूद अने कथा मुरूद अमारा प्राण ने टकावे से तमारी कथा अमारा प्राण जता अटकावे से नाथ तमारी वात मने यादावे से तमे वचना पेलू से ने के हूँ तमने मलेश अमने त्याशा से ते थी अमारा प्रान जतान थी वश्न वाशा थी जिवे से जिवन ना शिल्ला स्वास सुध्या शाराखे से के मने मारो परमात मा एक वकर जरूर मलशी प्रभू तमारी लिला कथा अम्रूद स्वरूप से कथा म्रूद पापनो नाश करे से तमारी कथा केवल सांबलवाती जलाब थाई से एनुज मंगल से यग्णनी कथा सांबलवाती आनन्थ तो नथी भगवाननी कथा सांबलवाती आनन्थाई से विरहती दुखे थेला लोक को माटे तो ते जीवन रूप से, जीवन सर्वस्व से, मोटा मोटा ज्ञानी महत्मा ओए, भक्त कवी ओए, यना गान किरा से, ते कथा साराये, पाप, ताप तो मिटावे से, पन साथो साथ सांभलवा मात्रती परमकैल्यान पन थाई से, ते अती सुन्दर, अती मधूर, अन शान्ती दायक से, सर्वन अम्रुत्तो पुण्य ने बाले से, त्यारे तमारी कथा तो पापो ने बालनारी से, जीवो मारिया लिला कथा नू गान करे से, तिवोज खरीरी त्या लोक मा मोटा मा मोटा दानी से, राम जीए जयरे हनमान जीने पुश्यू, के हे तात, कहो, ज जानकीजी मारा विर्व मा केवा केवा प्रकारे रहे से त्यारे पोता ने प्रान नी रक्षा करे से और थान अब बन्ने वातो असंभव से त्यारे हनमान जीये कयु तमारू नाम रात दिवस पेरो देवावालू रक्षक से अने तमारू ध्यान ये बारणा से अने नेत्रों उत्ताना चरणों मा लगाडे ला राखे से तो हे प्राण हवे क्या मारक्ती भार निकली शके आप पुसो सो के ते के विरिते जीवे से वियोग विरिहमा तेने प्राण निकली गया होत तो पन प्राण निकलवानों रस्तो मलतो नथी तमारू नाम अने ध्यान सूटे तो तरत अस तेना प्राण निकली जा पन तमारामा एना एवो प्रेम से के तमारू नाम अने ध्यान सूटतो नथी तेनों वियोग थतो नथी इटले प्राण नीकली शक्ता नथी, इटले तेना प्राण नुरक्षन थाई से आथी बताय उसे के जान की जिना मन, वचन अने कर्म इत्रेने आपना लागेला माज रहे से, तमारू नाम अने ध्यान एना प्राण ने अटकावे से, इटले के, तमारू नाम अने ध्यान एना प्राण ने टकावे से, प्रभुनी कथारूपी अम्रूत, विरधशामा थी प्राण ने जटाट कावे से, भगवाननी कथापन, भगवाननी माफक्ष गुण थी युक्त से, ते मोक्षनी आपनारी से, अने परमानन स्वरूप से, ते अम्रूत से, ते तपेलानू जीवन से, संसारना ताप्थी पिडि थैलावना दुखनू निवारन ज्ञान अने वैराज्य करे से, वले ज्ञानी ओ कथाम्रूत निस्तूती करे से, ते पापने दूर करनार से, कल्नाण कारक से, आथी कथाम्रूत मा यश्धर्म से, ते लक्षमी युक्त से, ते सरवत्र व्यापे से, आम अश्वर्य गून से, भगवान मां अश्वर्य, वीडियो, यस, ग्णान, वैराईघ्य अन स्री एछा गूणों से, तेम कथाम्रूत मां अच्वा गूणों से, अनदान वस्त्रदाने उत्यम से, पन खथादान सर्वती स्रेष्ट से, काई पन आश्यावगर तमारी खथा करे, ते उत्यम मा उत्यम भक्त से, ज्ञान दान्ती जीवन सुद्रे से, जीवने कायम नी शांती मले से, कनेया, तारा माटे, आमें सर्वस्वनों त्याग करीनी आव्याशी, ना, तारा माटे, आमें लोक लज्जानों पन त्याग करो से, अने तु आज निष्टूर थाई नमने आउ कैसे, भाय चोईडा, बंदू चोईडा, सोईडा चगा सोई, मेरे तो गिर्धर गोपाल, दु एक क्षण पन छोट्तू नथी, कोई वस्तू मां क्षण चित नव सोटे, अलबेलो आवी बेठो है ये जी रे, दयाना प्रितम जीने, इटलू जैने के जो, क्या सुधी आवादुख सहिन करिये, माटे हमने दर्शन आपो, मुझे जो दर्शन गिर्धारी, तोरी सावरी स परवारी रे, आविरवेद ना सै से, मिरा बाईये, आशब्दो मां, प्रगट केरी से, पेशी लगन लगाए, कहा तू जासी, वहां तू जासी, एशी लगन लगाए, तुम देखे बिन कल न पड़त है, तडप तडप जीव जासी, गोपिवने कृष्ण दर्शन नी लाल साके वी से, गोपिव आखनी पापणों बनावनार ब्रह्माने पन शाप आपे से, आपापणों पन तमारा दर्शन ने विगन करे से, नाथ, तमारा दर्शन करता आपापणों हाले से, ते तिक्षण माटे तमारा दर्शन थता न थी, एक पल माटे पन तमारा दर्शन थत पापण अम्हेर्ट कावे से तिया अमारा थी सहन्थतु नथी नाथ एक्षण नोपन तारो वियूग अमारा थी सहन्थतु नथी आँखनी आ पापणों बनावनार ब्रह्मा जड़ से आँखनी पापणों नोहोत तो अमें निरंतर तारा दर्शन करी शके नाथ आ दर्शन माटे क्या सुधी राजोवी पडशे तने शोधी शोधीने तो हवे अमारी आखो पन दुखवा लागे से नाथ जार थी आप अमने सोडीने गया त्यार थी कोई दिवशान्ती मलई नथी तो दुख सहन करनार अने सुख आपनार क्यारे थमें मलशो क्यारे दर्शन आपशो विरोवेद ना सहन तती न थी इटले गोपि ओ रडवा लागी एकला गीत थी कई पन वेलू नहीं एकला भगवान ना गुण गान गावा थी पन भगवान प्रगट्थता न थी परन्तु तेने माटे रडो त्यारे ते प्रगट्था आई से दर्शन आपशे स्री कृष्ण माटे गोपि ओ जारे रडवा लागी त्यारे परमायत्मा प्रगट्था आसे कृष्ण दर्शन नीट सावाली ते गोपिव उंचास्वर रडवा लागी पर मायत्माने माटे साधना करतो जीव थाकी जाए त्यारे रडे अने त्यारे प्रभुदया करीने प्रगट थाई से तमे पन गोपिवनी जेम जारे अने माटे रडशो अने माटे तडपशो जारे ते प्रगट थशे प्राप्त थशे रामकृष्ण परमन्स केता श्त्री पुद्र आदीक मृत्युना प्रसंगे अने द्रिव्यनी प्राप्ति माटे लोको आसुनी धाराव वैडावे से परन्तु इश्वरना दर्शन माटे मने कोई आविर्ती साधना करता नधी परन्तु इश्वरना दर्शन मने नथी थता एम विचारी भगवान माटे एक आशुन टिपु कोई पाड़तु नधी वो तानो अनुभवरणावता कैसे संध्या समय पन जारे मने माना दर्शन न थाए त्यारे वो मोटे थी रडी उठतो मा तारा दर्शन विन आजनो दिवस पन चालो गयो उरड तो रड तो जमीन पर पड़तो मा आजे पन थे दर्शन आय पा नहीं शेव ते दर्शन थया एने माटे अति व्याकूर थैने आखो माती आसुवनी धाराव वेहडाव तो ते जरूर दर्शन आपशे पशी गोपिवो नुआक्रन जोई भगवान थी न रेवान गोपिवो रडे ते मारा थी सहन्न थाए गोपिवो अभिमान दूर करी दीन बनी इटले परमाज मातर तस प्रगड थाया से भग्त भगवान माटे रडे आक्रंद करे इटले भगवान ना दर्शन जरूर थाई से तमे पन जारे तेने माटे रडशो त्यारे ते प्रगड थशे ते प्राप्त थशे भगवाने गोपिवोंने कहलू से कि हवे हुँ तमने सोडीने जहिश नहीं। एम भगवान आपनने पन केशे हवे तने सोडीने हुँ नहीं जव। दश्यम्सकन नायध्या एकत्रिशने लोकों गोपि गीत कहे से। गोपि गीत मा ओगणिश प्रकारने जुदी जुदी गोपिवों गीत गाई से। त्यना प्रकारों वलभाचारिय महराजे बतायवा से। पहला स्लोक बोलनार पहली गोपि सात्विक राजस से। ते भगवा बिजाश लोग बोलनार बिजी गोपी सात्विक तामशी से एटले ते स्रीकृष्ण ने सहज ठब को आपे से बिजाश लोग मां तामस गोपी बोले से ते ते स्रीकृष्ण ने निश्ठूर के से तीजोश लोग बोलनारी गोपी सात्विक से ते ते भगवान ना उपकारों याद करे से अने त्यानों वर्णन करे से सोथोस लोग बोलनारी सोथी गोपी, सुरुती रूपा, निर्गून गोपी से, तेथी ते कह एशे, समस्त दे धार्य वनारदे मारे वाड़ा आप साक्षी सो, अंतर यामी सो पांसमा स्लोग बोलनारी गोपी अनन्यपुर्णा सात्विक गोपी से तेथी ते भगवान निक रूपायाचे से तमारो हाथ अमारा मस्तके पदराओ सठोष लोग बोलनारी गोपी अनन्यपुर्णा सात्विक तामशी गोपी से ते ते गोपी कनियाओ पर पोतानों हग बतावे से ते दुरुष्ट ताती प्रार्थना करे से गोपी गीतानों उप्सहार करता महाप्रभूस्रेवल भासार्ये जीए सुवोधिमा कयू से साधन स अंपति थी भगवान कदापी संतुष्ट थता न थी इतले के प्रसं थता न थी भगतोनी दीन ता एक जवस्तु भगवानने प्रसं करवानू साधन से प्रलाप अने गान निश्फल निवड्या इतले गोपी ओमा धन्यायओ अने तेने परिणामे ते ओ रड़ी पडेला गोपी गीत साम्बल स्री कुष्ण प्रगड थया, इटले वश्नवो आ गोपी गीतानो पाठ करे से, परन्तु कि इटलाक संप्रदायमा मरियादा करी से, कि भगवान प्रतक्ष दर्शन थाए, त्यारे गोपी गीत न गवाई, गोपी गीत वियोग न गीत से, जारे भगवा न दर्शन थाए, त्यारे ज गोपी इदगवाई, बहु अकळाई से त्यारे गोपी बोली से, तमे कप्टी सो, आपना थी आउगोलाई नहीं, गोपी वो बोली शके, भगवान ने दया आवी नहीं, त्यो प्रगड थया नहीं, इटले भगवन विर्व माप्रान तर फड आज लोक लज्जानों त्याक केरों, अने हे गोवेंद, हे दामोदर, हे माधव केता गोपी वो रुदन करवालागी से, परमायत्मा पुरो प्रेम मागे से, पागल थयाविना परमायत्मा क्यारे मलता नथी, कामांद पुरुष काम्मा पागल बने, लोभी धन माटे गल बने से, जीव संसार ना जड़ पदार्थ साथे प्रेम करे से, त्या सुधी इश्वर ने तेनी दयावती न थी, परमायत्मा ने प्रसन करवानू साधन एसे, के कांत मा भगवत विरहती व्याकूर थय, भगवान माटे जीवां सू पाडे, स्रिकुष्ण प्रगर थया से, गोपिवों ने आनंद थयो, गोपिवों प्रभू ने पूचे से, किटलाक प्रेम करनार साथे प्रेम करे से, किटलाक प्रेम न करनार साथे पन प्रेम करे से, किटलाक प्रेम करो के न करो, तो पन ते प्रेम कर ताज न थी, प्रेम करनार साथे प्रेम करनार संसार ना स स्वार्थी जिवों से बालक प्रेम न करे तो पण मातापिता बालक उपर प्रेम करे से बालक तिरसकार करे तो पण मातापिता तेना उपर प्रेम करे से अवधूत कोटिना महत्माओ सतत ब्रह्माकार रूती राखे से इतले त्यों इश्वर शिवाय कोई ना पर प्रेम करता तो तमें कया वर्ग मा आवो सो ते कहो कुष्ण जवावा पे से हूं त्रैने प्रकारों थी पर सु सक्खिवो तमारा प्रेम ने हूं जानू सु मारा वियोग मा तमने दूख थयू पन ते वियोग तमने विशिष्ट योग नो दान करवा माटे आपेलो से वियोग मा लक्ष साथे संयोग करता पन वधारे एकांत मा थाई से ते थी वियोग ये विशिष्ट प्रकार नो योग से आ विशिष्ट प्रकार ना योग नो गोपिवो ने दान करवा स्रिकृष्ण अद्रश्य थया था अने ते बहाने तेवो ना मन पोता ना वधारे एका कार बनायवा आवियोग मा गोपिवो एवी तनमय थेली के अंतरंग मा तेओने संयोग देखाई से एटले गोपिगीत मा बही रंग मा वियोग से पन अंतरंग मा संयोग से आवियोग मा तमारा करता मने वद्धू दूख से के मने मलवा आवेलो जीव फरी थी संसार मा फसाई फरी थी संसार मा भढ़ा आ विYourbet मा तमारा करता हूं वधारे दुखी थयोशू तमारू मंडल मोटू हतू तमे एक बिजाने आश्वासनाप दहता मारा वियोग मा ललीता रडती हती त्यारे ललीताने विशाखा मनावा गई अने सांत्वन आपती हती अने त्ये विशाखा त्यारे संद्रावली त्याने सांत्वनापती हती। मारा वियोग मा मारी वातो करता। तमें समय पसार करता आता। त्यारे तमारा वियोग मा हुँ एकलो हतो। मुँ एकलो रड़तो हतो। मारू दुख विशेश हतो। मने सांत्वनापनार कोई न हतो। गोपिवो तमें मानों सो। पन तमने अभिमान थे। तेथी तमारू अभिमान दूर करवा अने तमारू ध्यान फक्त तमारा माज गेंद्रीत करवा। मारे आपगलू भरू पढ़ तमने सोडीने नहीं जाओ। जीव मात्र गोपि से विशुद्ध थै दीन बनी ते प्रभू पासे जाए तो प्रभू माले से। स्रीकृष्ण गोपिवो ने कैसे। मारा थी यरून सुकवायें न थी। हे मारी गोपिवो तमे मारे माटे घर ग्रास तनी बेडिवो ने तो पुरिशक्ता न थी। मारू तमारी साथेन आमेलन सर्वता निर्माल अने सर्वता निर्दोश से। जों अमर शरीड थी अमर जीवन थी अनन्त काल सुधी तमारा प्रेम, शेवा अने त्याग नो बडलो सुकवा मागू तो पन सुकविशको यें न थी। उन्वो जनम सु तमारो रूनी सु, तमें अमारा स्वम्यव भलासव भाव थी, प्रेम थी बने आरूण मा थी मुक्त करिशको सो, परंतु हुटो तमारो रूनी सु, भगवान रामा आवतारमा हनमाणु नारूनी रयासे, अने कुष्णा आवतारमा गोपिव नारून मा रयासे, हनमाणe ने रामचंद्र जिये कईू से भगवान ने तमारा रोनी बनाओ त्यमनी पासे कई माक्षो नहीं इटले ते रोनी बनशे गोपिवना रोन से इटले तो कईू से के हुँ रुंदावन तजी ने कहीं पन जैश नहीं द्वारिक्या लिला मा मरियादा से पन गोकुल लिला मा प्रेम से गोपिवने परमानंदनू दानायपू से गोपिवो कृतार्थ थै से स्रिकृष्ण रस्वरूप से पंच भवतीक शरीर साथे नुआ मिलन न थी ते तो वियोग अगनी मा बली गई अतो आत्मानू रसात्मक साथे नुआ मिलन से गोपिवो इश्वर ना मिलन माटे तर फडे से वियोग मा प्राण तर फडे एटले जीवनो इश्वर साथे मिलन परमात्मानो वियोग एज मोटा मा मोटो रोग स्रिकृष्ण नो विरह एज महान दूख से प्रभुना विरह मा जीव संसार साथे रमे एना जेव विजु कोई पाप होए परंतु विष्ठाना किडाने विष्ठामा ती बार काडोतो ते फरीती विष्ठामा जशे त्याने विष्ठामा जानन देखाई शे अज जीव भोगी से इटले दुखी से रासलिलामा अधेच से इश्वर माटे जीव ज्यासुदि व्याकुल थतो नती, त्यासुदि इश्वर मलतो नती योग इटले के जीव इश्वरन सैयोग इटले के रासलिला महा योगी से वियोग अगनीमा घोपिवने पंस भवतिक शरीर बढ़एसे तो व रस्ष्वरूप इश्वर नुँ चिंतन करेसे वियोग अगनीमा शरीर बढ़ए जाए तो जीव इश्वर नु मिलन थाए आ शरीर अती मलीन से त्यनी साथ इश्वर मलता नथी भक्तोनु शरिड सतत भजन करवाथी दिव्य बने से, ते थी ती वुईश्वर ने प्राप्त करी शके से, आलिलामा प्रेम से मो न थी, प्रेम अंतरंग से मो भोग मागे से, प्रेम त्याग मागे से, मो संयोग मा पुष्ट थाई से, प्रेम वियोग मा पुष्ट थाई से, कारण के वियोग मा प्रेईनु सतत सम्रण रहे से वियोग ए विशिष्ट प्रकार्णो योग से सिकृष्ण आ विशिष्ट योग नो दान गोपी वने रास्ली लामा करू से रास्ली लामा लौकी कामासार होई शके ते वक्ते भगवान नी उमर अज्यार वरस्णी हती अज्यार वरस्णा आवा बालक मां काम वास्ना के विरित्य सम्भवी शके भागवतकार कथाकार शुकदेव जी महापरमण से ब्रह्मनिष्ट मुनी से ते लौकी कामनी वाद करेज नहीं अने भागवतना सोता से परिक्षित माराज जे मृत्यु काठे बेशी नियाक था सांभले से तेने लौकी कामनी वादो सांभलवानू प्रयजन होयज नहीं जेनु मरण थवानू से जेनु मरण समीप से एमने लौकी कामनी वादो सांभलवानी होयज नहीं रासलिलामा कृष्ण अने गोपिवना शरीड सबंद बिलकूल थयो नथी, स्री कृष्णनु गोपिवना शरीड साथेनु आमिलन नथी, गोपिवनु पंच भावतिक शरीड तो तेवना घरमा आतू। हे राजन, पेली तरफ रजवाशी गुवालयाओ भगवानने मायाथिमो पामी, पोद्पोतानी श्रीवने, पोद्पोतानी पासेज रहेली मानता, तेथी तिवो स्रीकृष्णने देश बुद्धिती जोता नहता, तिवोने स्रीकृष्ण प्रत्ते द्रेश उत्पन्न थयो गोपिवन अध्यात्मिक शरीर सुक्ष्म शरीर नू इश्वर साथे नू आ मिलन हतू सुक्ष्म शरीर सत्तर तत्वनू बनेलू से पाँच कर्मेंद्री, पाँच ज्ञानेंद्री, पाँच प्राण अने मन बुद्धी आ मन मरे से त्यारे सुक्ष्म शरीर मले से अमन मरे त्यारे भक्तिरस बले से त्यारे भक्तिरस मले से शुगदेव जिये स्पष्ट कई उसे के गोपिव ने पंच भावतिक देपल्या पशी आरास लिला थे अतो जीवनू मन्ती परमात्मा साथे नू मिलन हतू कारण गोपिव नू विशेशन जुव व्रजस्त्रियह क्रुष्ण गुरुहित मानसा अत्रे मन शब्द वापिरो से शरिर शब्द वापिरो न थे एनो मन स्री क्रुष्ण यहरी लिद्धू से तेवी गोपिव आलिला नू चिन्तन करवा थी काम विकार नो नाश थाय से जे ते धीर मनुष्य व्रजवाशिव साथे नी भगवान नी आकिडाने सद्धा युक तथै सामले अत्वा वरणवे ते भगवान विशे परम भक्तिने पामी ततका रदैना रोग रूपि काम देवने तजी दे से आरंब मा गोपिवोई कायू से कि अमे सर्व वियोग नो त्याक करीने आएवा शी अमे श्त्री तत्वनो पन त्याक करीने आएवा अंतमा गोपिवोई नो वाइक्य से कि अमारा रदै मा जो कोई काम होई तो तेने कापी नाग जो भागवत मा गोपिवोन आवा काम सबन्नों बोल घणाने खटके से आतो आउँ बोले से पन गोपिवोई आरम मा शूंकयू अने अंत मा शूंकय से ते ध्यान देने सांबलो ध्यान मा राखो तो पश्यावा विचार थशे नहीं राश लिलानों स्रद्धा थी साथ, स्रवन अने वर्णन करवा थी भगवान ना चरणों मा पराभक्ती प्रगट थाई से अने तिबव जल्दी थी पोताना रदै मा रोग थी काम विकार थी चूटकारों मेलवे से तेमनों कामभाव हमेशने माटे नश्ट थाई जाई से राश लिलाना पेला अध्याईना परमायत्मानों आत्मा साथे रमन से बीजा अध्याईमा रदै साथे रमन से त्रीजा अध्याईमा वाने साथे रमन से ते गोपी गीता सोथा आध्याएमा प्राण साथे औने पांचमा आध्याएमा बुद्धी साथे रमन से आ प्रमाणेनों सर्वांग साथेनों आरमन से राशली लामा परिक्षित राजा ये प्रश्ण उठायवा भागवत कारोने लाईजू ते लोकवावी शंकाव करशे तेथी अगावती स्पष्ट्राकरी मुकी से पेली बखत परिक्षित राजा प्रश्ण पोसे से गोपीवोतो स्रीकृष्ण ने केवल पोताना परंप्रीतम मानती हती अने तेव अने तेमना ब्रह्म भाव न अतो आथी तेव प्राकरूत गुणों मा आसकत हती तो गुणों ना प्रवारूप आ संसार्ती तेव अने निवरूत के विरित्य थै शुगदेव जी कहे से जीव इश्वर नो चिंतन करता करता इश्वर रूप बनी जाए से शिश्व पाल द्रेश भाव थी क्रोध मा भगवान नो चिंतन करतो हतो प्राकरूत शरीर नो त्याक करी और प्राकरूत शरीर धारन करी भगवान नो पार्षत बनी गयेलो ત્યારે ગોપિઓ ક્રુશનુવે બની જાય એમા શી નવાયડી વાજ શે હે રાજા રાસમા ગોપિઓ ના શરીર સાથે નું શ્રી ક્રુશનું રમણ નોતુ કે રાજન ગોપિઓ ના પંચ ભવતિક શ દરુરુરી સે અગજચની સે આવાતુ પ્રવૂત અને અવરૂત નામના પે પ્રામણોના દષ્ટાન અગાવમે તમને અજ્ધાય તે ત્રિશમાં સે ભાગવાં તો પૂરુણ કામ સે એને આવં નિદની કૃત્ય કેમ કેરું શુક્દેવમુની કેશે રાજા તો શું સમજો રાજા તારા મનમાં આ પાપ ક્યાં થી એઓ આ સ્ત્રી પુરુશનું મિલન નથી આતો જીવ અને ઇશ્વરનું મિલન હતુ આ રાસ્ત છો માસ સુધી સાલેલો ગોપિવો છો માસ સુધી વ્રજમાં ઘરેનો આવી ઓય તો કેટલી ગર્બળ થઈ જાય એનો વીચાર કેરો તે સ્પષ્ટ બતાવે સે કે આ જીવ ઇશ્વરનું આ ધ્યાતમીક બ દરેકના સાક્ષી અને પરમ પતી સે ભગવાન શ્રી ક્રુષ્ન આયતમાસે આયતમાકાર વૃતી તે રાધિકાજી અને બાકીની આયતમા ભીમુક વૃતીઓ તે ગોપીઓ જેમ નાનો બાલક નિર્વિકાર ભાવે અરી સામાં વતાના પ્રતી સાથે ખેલે તે વીરીતે આયતમાનું આયતમા સાથે રમણ શે આ રાસલિલાનું ચિંતન મનન કરવાથી બુદ્ધી સ પાંસ વિશીયો તેને પતી કરવા માગે સે પરંતુ બુદ્ધી એક ઇશવરને અરપણ કરવાની જીવનો સાસો પતી પણ દૂર નથી કરવદ જાઈશે લોબ જાઈશે પણ કામ જતો નથી કરણાય ખરા અનરથો કામ માથી સ્થાઈ કામ મરે કામ ત્રાસ આપેશે તેથી રાત્રે બાર વાગે સ્રિ ભગવાનું સમરણ કરો તેની પુજા કરો તો જરુર કામ લઈરેવસું ભાગવત એ ભહવરોગની દવાસે પણ સગળા વરતો પાળવા જોઈ મહાપુર્શો વેદ શાસ્રેને મર્યાદા ક્યારે થોડતા નથી સ્રી ક્રુશ્ન હમેશા ચાર વાગે એટલેકે બાયમુરુતમા ઉર્તા વલ્ભા ના પ્રસાદનું અપમાન નથાય અને એકાદશી વર્તનું નતોડાય ભગવાનના પ્રસાદનું અપમાન નથાય અને આખિરાત તેવોય હાતમા પ્રસાદ રાખી પ્રસાદના વખાણકેરા અને બારશ થય અને એકારશનો દિવસ પુરો થયો એટલે પ્રસાદ મહાપ્રભુજીએ આરોયો સ્રિવલભાસાર્ય મહાપ્રભુજીએ કાયુસે કે વિશે સુખમા ફસાયલા માટે આપુષ્ટિ માર્ગ નથી ગોકુળમાં સ્રિક્રુષન ચાર વ્રતોનું ચાર પ્રતિગ્ણવનું જર બેલા કપડા પેરાય મારા મિત્રોને કપડા પેરવા મળતા નથી તો હું કેમ કપડા પેરું તીથી મથુરા માં ગેલા ત્યારે બીજા ગોપ મિત્રોને કપડા પેરએવા પશી પેપોતે કપડા પેરેલા સે ત્રીજુ આતમા ફક્ત વાશ્લી વગાળે સે શુદ્પ્રેમની બંચી બજાવે સે તેતી ઘણાય માયતમાઓ કએસે કયામને સુદીજ ભાગવદની કથા કહો સમળાઓ મથૂરાની લેલા રાજસ્લેલા સે તેમાયુદ્વાદ અનિલગનની વાતોસે પાંશની નોટ ખીસા માતી પડી જાએ પશી સમજ્જ્યો કે બ્રહમ સત્ય સત્ય કે નોટ સત્ય કેવળા સત્ય નોભવા મુશ્કેલ સે ત્યારે ગોપી ઓે સરળ મારગ વતાયવો સે પ્રેમ ભક્તી નો અને લોકોને પુજનકરી અરાસ પંચાયદે નો પાટ કરેસે રાજા આ લિલા ચિંતની સે અનુકરને સેજ પણનથી આ લિલા થી કામનો વિનાશ થાય તો સ્રી કરુષન જરાય દૂર નથી રાત્રે સુતા પેલા સ્ણાન કરો ગ્રસ્થી ગાદી વિદ્યાધરની કથાવે સે રાશ્રીલા પશિશા માટે આ કથાપી સોંદર્યનુ અભિમાન કર્શો સુદર્શને પોત પ્રભુને પ્રસ્ણ કરવાનું સાધન દીંતા સે રાવણે કઈ તપશર્યા ઓશીન કરી પરંતુ તેની પાસળ ભોગ લા બ્રામણોને પુશ્કળ દાનાય પા રાતના સમયે બધાય સ્રસવતિના કિનારે મોકામ કરો અંબી કાવનમાં એક કાણ છવો તે પુરુશ કએસે કે હું પુર્વે હું સુદર્શન નામનો વિદ્યાધર હતુ સુદર્શન કએસે કે હું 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 તેથી એને મને સ્રાપ આપો તેવો મને કએસે કે તુમારી આક્રુતી ને આ શરીર માં ભરેલા સે કોઈ ની આક્રુતી ને જોશો ને સામડી નું ચિં કરું એ પાપ સે માતમાવે કોઈ ની આ ક્રુતી ને જોતા ને ક્રુતી ને જોએ સે આકાર જોવાતી મનમાવીકાર ઉતપં થાય એ માટે કોઈ વયક્તી ન ને ની દ્રષ્ટીએ સંસાર સુંદર નથી અંગીર આરુશી વિદ્યાધરને કેશે મારુ શરીર કાળુસે પણ મંં ઉજ પશી લોકો વખાન કરે નમમ બોલે સે સરવ પણ તેને આચ્રણ માં મુકે સે ગીટલા રાત્રે જાક્ષ્ય એટલે રુપી અજગર ગળી શક્ષે નહે સત કર્મ કેરા પશી કેજો એ ઠાકોર જી નિક્રુપા કરી મને નિમીત બનેઓ કેઆરે ત્યના મનમા પાપ આવેશે રાત્રે ખુબ સત કર્મ જભ વગેરે કરો નિવરુતિના સમેય મન કામ સુખ સે એક લૂપડે એટલે કુદા કુદ કરેજ આ મંજો નવરુરુરે તો બાબરા ભુજ્ય ઉશે એને કોઈ કામ ન મળે તો ખુટા વિચારો કર્શે માટે મનને જરાપણ નવરુરુરેવા ન દેતા સતત ભગવત સમરણ કર્જુ અને સત કાર્ય ક દરેક ઇંદ્રીથી ભગ્તી કરો કાંથી ભગ્તી કરો આંથી ભગ્તી કરો જીપ્થી ભગ્તી કરો અને મંથી પણ થઈ ને કર્જુ લોકો આજે ઘરને સ્વચરાખે સે પણ નિર્મળ રાખતા નથી રાત્રે સુતા પેલા ઘરમા બદાય ભ કારે વાશલી વગાડે જારે ડાબા ગાલુ ઉપર વાશલી રાખે વાશલી વગાડે ત્યારે ગોપિવો તનમઈ થઈ જઈ જારે ત્ય આકાશ તર્ ઉપર નજર રાખી વાશલી વગાડે ત્યારે સવર્ગના દેવો તનમઈ બની જાયસે પાતાલ જાયમ ને માટે ટકાવુ બ્રહમ સબંં સતત કરો કાલ્જી રાખો એક્ષણ પણ સંસાર ની જડવસ્તુ સાથે બંધન ની કરતાં